दोस्तों आज की वीडियो में आपको लेकर के आया हूँ प्राचीन भोलेनाथ और बालाजी का ऐसा रहस्यमय मंदिर, जहाँ पे काले कलर की गुड़िया है, काले कलर के पुतले यहाँ पे मौजूद है। दोस्तों यहाँ पे बताया जाता है इंसानों से ज़्यादा यहाँ पे अला वाला भूत प्रेत यहाँ पे रहते हैं। यहाँ पे काले कलर की गुड़िया, काले कलर के जो गुड्डे होते हैं, पुतले होते हैं, वो आपको हर जगह पेड़ के ऊपर कीलों से ठुके हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों इसके बारे में बताया जाता है जिस किसी के शरीर के अंदर अगर भूत प्रेत अला बला रहती है तो यहाँ पे उसके नाम से गुड़िया जो गुड्डे हैं यहाँ पे ठोके जाते हैं पेड़ के ऊपर। और दोस्तों यहाँ पे बाल अवस्था में हनुमान जी की मूर्ति है और भोलेनाथ जी का यहाँ पे मंदिर है, जो भी आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। और यहाँ पे जो पेड़ लगा हुआ है, पेड़ के पास भी कई सारी यहाँ पे गुड़ियाएँ लगी हुई, वो भी अभी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों बस आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ऑन कर लेना। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लेना। जैसे कि सामने आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे एक मंदिर है, ये भोलेनाथ जी का मंदिर है और यहाँ बाल अवस्था में हनुमान जी की मूर्ति है। और यहाँ पे दोस्तों जो पेड़ पौधे यहाँ पे लगे हुए हैं, पेड़ों के ऊपर कई सारे काले कलर के यहाँ पे गुड़िया है, काले कलर की यहाँ पे पुतले लगे हुए हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मंदिर के सामने नंदी माता बैठी हुई है और सामने वहाँ पे भोलेनाथ जी की मूर्ति है। भोलेनाथ जी की जो शिवलिंग है वहाँ पे अभी जाएंगे, आपको दर्शन भी कराएंगे। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक पेड़ है और पेड़ के ऊपर कई सारे यहाँ पे काले कलर की यहाँ पे गुड़िया, काले कलर के यहाँ पे पुतले लगे हुए हैं। ऐसा बताया जाता है इन पुतले के रूप में मतलब कोई ना कोई अला बला भूत प्रेत यहाँ पे मौजूद है, यहाँ पे लोगों का ये कहना है। दोस्तों ये गांव है एक जो महाराष्ट्र का बुल्ढाना जिला, बुल्ढाना जिले के अंदर सैलानी गांव है और सैलानी गांव के अंदर ही आपको दरगाह शरीफ भी मिलेगी और साथ ही साथ यहाँ पे मंदिर भी मिलेगा। और दोस्तों जो सैलानी गांव है, सैलानी गांव में बताया जाता है कि इंसानों से ज़्यादा यहाँ पे ऐसे ही जो अला बला भूत प्रेतों की यहाँ पे दुनिया है। आपको हर जगह यहाँ पे कटे हुए नींबू, हर पेड़ों के ऊपर काले कलर के यहाँ पे पुतले लगे हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखिए रहस्यमय काफ़ी पुरानी यहाँ पे शिवलिंग है, आप यहाँ पे दर्शन करिए। अभी अंदर जाएंगे, आपको अंदर से भी नज़ारा दिखाएंगे। और सामने यहाँ पे जो शिवलिंग है, शिवलिंग के सामने बाल अवस्था में वहाँ पे हनुमान जी। तो चलिए दोस्तों अब आपको आगे लेकर के जाते हूँ, वहाँ पे जाकर भी जो बाल अवस्था में हनुमान जी की मूर्ति है वहाँ भी आपको दर्शन कराते हैं। पहले आपको अंदर से ही पूरा नज़ारा दिखा देते हैं। दोस्तों एक बार मैं आपको फिर से जो ये रहस्यमय गाँव है, जो सैलानी गाँव है, जिसको देख कर के आज विज्ञान भी हैरान है, क्योंकि यहाँ पे जो चीज़ें होती हैं इन सब चीज़ों को विज्ञान नहीं मानता है। तो आप यहाँ देखिए किस प्रकार से ये पूरा नज़ारा है। अभी हम यहाँ पे मंदिर के अंदर मौजूद है, हमने यहाँ पे दर्शन करे। अब आगे जाएंगे जो हनुमान जी की बाल अवस्था में मूर्ति है वहाँ भी आपको नज़ारा दिखाने की कोशिश करेंगे। दोस्तों ये महाराष्ट्र का बुल्ढाना जिला, अगर आप यहाँ पे आना चाहते हो तो आपको महाराष्ट्र के मलकापुर रेलवे स्टेशन आना। रेलवे स्टेशन आने के बाद में आपको बुल्ढाना जिला आना। बुल्ढाना ज़िले से आपको सैलानी गांव के लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बसें मिल जाएगी। तो सैलानी गांव के अंदर ही आपको ये पूरा इस प्रकार का नज़ारा देखने को मिलेगा। दोस्तों जैसे ही आप सैलानी गांव के अंदर आओगे तो आपको हर जगह यहाँ पे जो दुकानें हैं उसके ऊपर भी आपको कई सारे नींबू मिलेंगे और जो गुड़ियाएँ हैं, नारियल है, आपको इसी प्रकार का पूरा नज़ारा हर जगह देखने को मिलेगा। और यहाँ देखिए दोस्तों जो हनुमान जी है यहाँ पे बाल अवस्था में यहाँ पे कई सारे मतलब धागे भी बांध रखे, जिस किसी की अगर मन्नत और मुराद होती है।
दोस्तों आज भी भारत के अंदर ऐसे कई गांव मौजूद है जिसको देख करके आज आप भी हैरान हो जाओगे। जैसे कि आप यहाँ पे देखिए बड़ा एक पेड़ है, उस पेड़ के ऊपर तो कई ज़्यादा यहाँ पे गुड़िया काले कलर के पुतले लगे हुए हैं। और दोस्तों यहाँ पे नींबू और साथ ही साथ जो काले कलर के पुतले होते हैं उनके साथ में यहाँ पे फोटोएं भी ठोक रखी है। तो दोस्तों इसके पीछे का क्या रहस्य है, हमने यहाँ के लोगों से भी जानने की कोशिश करी तो उन्होंने यही बताया, अगर किसी शरीर के अंदर अगर अला बला भूत प्रेत ऐसी कोई चीज़ होती है तो यहाँ पे उनके नाम से पुतले छोड़े जाते हैं। तो आप यहाँ मंदिर देखिए।